डुनिया के जितने भी धरम हैं पंध हैं उसके किसी एक धर्म स्थ पर बतादो किसी एक धरम में गाय का वध होता इंपा मंधी में होता अच्र था मंधिर में। नहीं आपा मतर को आश्रम में। नहीं होता दूसरी बात, ईशा जब धर्ती पर आए तो गौशाला में आए इसलिए हुआ मदर काउ बोला जाता है मक्का शरीफ और मदीना शरीफ में गाय का वद्ध अपराध माना जाता है भारत के किसी धरमस्थल में होता है तीसरी बात, दुनिया की सबसे बेस्ट सेइंग है एवरी बॉर्ण बेबी हैज ही ओन मदर और हर मदर परन्तु दुनिया के सब बच्चों की गाय एक मा है ये युनिवर्सल टूथ है, वेग्यानिक टूथ है तो मेरा ये कहना है, ये अपराद जगत बढ़ाते रहने का काम ना कानून ने करना चाहिए, ना जन्ता ने करना चाहिए, ना हम ने करना चाहिए, ना मीडिया ने करना चाहिए और ना सरकार ने करना चाहिए, इसको किसने करना चाहिए इसलिए गाए जिसके दूद से, जिसके गोबर से, जिसके मूत्र से, जिसकी और सांस से सब प्रानी मातर कहल होता है, उसकी वद नहीं होगा, उसकी रक्षा और सेवा होगी उसका गोश्त नहीं खाय जाएगा, उसका दूद पिया जाएगा तो यह है जो भारत में और विश्व में शैतान का अपराद बढ़ रहा है यह सब रोका जा सकता है